हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग आए अपनी नई कार का Delivery लेने के लिए और मेरे पास आप लोग जानते हैं कि फोक्सवैगन की वेंटो थी तो उसका रिप्लेसमेंट लेना था और दूसरी कार जो अपनी फॉर्चूनर है तो उसको रिप्लेस नहीं करना था, वेंटो को रिप्लेस करना था। तो वेंटो का रिप्लेसमेंट जो है उसके लिए हम कहीं तो आए हैं और आप अभी तक जो है आसपास का जो नज़ारा है वो देख के शायद समझ गए होंगे कि ये कार कौन सी होने वाली। तो चलिए चलते हैं और अपनी नई कार की Delivery लेते हैं हम लोग और देखते हैं कैसा रहता है एक्सपीरियंस। तो गाइस अपनी जो दुल्हन है वो तैयार है यहाँ पे और कम्प्लीटली कपड़े से जो है ढकी हुई है। यहाँ पे इन्होंने जो है पूरा सब कुछ अरेंजमेंट करके रखा है, एक्सेसरीज सारी चीज़ें जो है रेडी है। वहाँ पे मेरे डैड जो है वो डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं। तो अभी थोड़ी देर में डॉक्यूमेंट सब साइन करने के बाद हम लोग इस पर से पर्दा उठाएंगे। एनी गेसेस कौन सी कार है, जल्दी कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कौन सी कार है, देखते हैं किसका गेस सही होता है। तो गाइज़ ये अपनी फोक्सवैगन टाइगुन, हम लोग बहुत टेन ईयर से पास जो है फोक्सवैगन के कस्टमर है। वेंटो के साथ हमारा बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा। तो अगली गाड़ी हमारी फोक्सवैगन होनी थी जो हमारी प्राइमरी कार है, सिटी पर्पज़ के लिए, हाईवे पर्पज़ के लिए हम लोग यूज़ करने वाले। और मिस्टर संदीप गुप्ता है मेरे साथ में और संदीप ने जो हमारी बहुत अच्छे से गाइडेंस किया, बहुत अच्छे से गाड़ी के बारे में जो है पूरी इन्फॉर्मेशन दी। जो मॉडल हमको सिलेक्ट करने का था, टॉप लाइन हाई लाइन दोनों में से हमारे पर्पज़ के लिए कौन सा बेटर रहेगा, वो भी संदीप ने जो है हमको गाइड किया और मदद किया डिसाइड करने में। कलर का भी बहुत कन्फ्यूजन था, तो कलर के लिए भी संदीप ने जो है रात के टाइम में, दिन के टाइम में, हर टाइम पे हमको बताया कि सिल्वर और वाइट में से हमको कौन सा लेना चाहिए। हेडलाइट्स के ऊपर कन्फ्यूजन था, ये जो हाई लाइन मॉडल है इसमें डबल बैरल वाले हेडलैम्प्स आते हैं, हैलोजन वाले, और दूसरा जो मॉडल आता है इसमें एलईडी प्रोजेक्टर आता है टॉप लाइन में। तो हमारे लिए कौन सा हमारे पर्पज़ के लिए सूटेबल था उसमें भी गाइड किया। और जो टेस्ट ड्राइव थी 1.5 और 1 लीटर, ये दोनों गाड़ी की अरेंज करके दिया, बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने जो एक्सप्लेन किया और हमारे सेटिस्फैक्शन होने तक टेस्ट ड्राइव भी लेने दिया। तो thank you so much Sandeep for that. और एक आ, हमारा जो यूट्यूब चैनल है, हमारी जो यूट्यूब फैमिली है, उसकी तरफ से जो है आपके लिए एक गिफ्ट है मेरी तरफ से।
Oh, so nice of you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you, sir.
तो thank you so much Sandeep, thank you. तो गाइज़ ये अपनी फोक्सवैगन की टाइगुन और इसको लेके जो है तकरीबन मुझे डेढ़ दो महीने भी हो चुके हैं, मुझे टाइम नहीं मिला इसका वीडियो बनाने के लिए, तो सोचा अभी ये वीडियो जो है यहीं पे कब ख़त्म कर देता हूँ मैं। और जो Delivery का जो वीडियो था उसका ये एंड ही है। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ कि ये जो टाइगुन है हमको कितने में पड़ी और कितने में हमने जो है इसको लिया है। थोड़ा वॉक अराउंड करेंगे इसका और फिर मैं आपको बताऊँगा। तो ये अपनी फोक्सवैगन टाइगुन है दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं आप सामने से किस तरीके की देखने आपको मिलती है। और ये हाई लाइन वर्जन है, इसके ऊपर एक टॉप लाइन वर्जन भी आता है। और ये जो है ऑटोमेटिक वाली मैंने लिया हूँ, पेट्रोल वाली वन लीटर वाली, इसमें वन पॉइंट फाइव भी आता है, वन लीटर भी आता है। साइड से आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस का भी अंदाज़ा हो जाएगा। और इसके जो अलॉय व्हील्स है वो भी देख लीजिए किस टाइप के है। अलग अलग जो वेरिएंट आते हैं उसमें अलग अलग टाइप के अलॉय व्हील्स आते हैं। टू ज़ीरो फाइव सेक्शन का यहाँ पे टायर है, एग्जैक्ट में बोलते थे two zero five by sixty R sixteen. तो यहाँ पे जो है साइड प्रोफाइल है ये भी जो है काफ़ी थिक है और सोलह इंच के यहाँ पे रिम दिए हुए हैं। और ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा होने की वजह से ये जो टाइप के रोड्स है जहाँ पे मुझे इसको चलाना था वहाँ पे अच्छे तरीके से चल जाएगी। बैक साइड से लुक भी देख सकते हैं आप। मुझे जो है इसका साइड प्रोफाइल काफ़ी देखने में खूबसूरत लगता है, सबसे अच्छा मुझे इसका साइड प्रोफाइल लगता है, एकदम एक्चुअल जो जर्मन गाड़ी होती है वैसे ही।
और यहाँ पे बस वॉक अराउंड करा रहा हूँ आपको, उसके बाद का जो है डिटेल वीडियो, इसके फीचर्स वगैरह वो बाद में आपको एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ पे मैं आपको इसके बूट स्पेस भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक कैमरा दिया है इन्होंने और यहाँ पे देख सकते हैं बूट भी जो है अच्छा खासा बड़ा है, एक लठ भी अंदर रखी हुई है, आप समझ ही गए होंगे क्यों। और ऊपर जो है पार्सल शेल्फ भी है। तो क्वालिटी पे यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है फोक्सवैगन ने, बहुत लोग बोलते क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़, तो ऐसा कुछ मुझे लगा नहीं। जहाँ पे किया है वो भी मैं आपको बताऊँगा आगे। और ऊपर जो है ये रूफ रेल है, ये एक्चुअल फंक्शनल रूफ रेल है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मजबूत है एल्यूमिनियम का। और साइड प्रोफाइल अगेन इस साइड से आप देख लीजिए। और ये जो टेल लाइट है भी खूबसूरत लगती है काफ़ी। यहाँ पे पूरा एक एलईडी दिया है इन्होंने, तो जब बाद में आपको बताऊंगा इसको ऑन करके तब जो है आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ पे काफ़ी beautiful full LED tail lights है। अगेन एक बार सामने चले जाते हैं तो यहाँ पे जो है ये बाई हैलोजन हेडलैम्प्स है, एक लो बीम के लिए, हाई बीम के लिए, और नीचे फॉग लैम्प है। और जो दूसरा मॉडल आता है उसमें एक सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर सेटअप दिया हुआ है, तो इसलिए मुझे वो नहीं लेना था, मुझे हाईवे के लिए ज़्यादा सूटेबल यही रखता है और अपने येलो लाइट्स ही जो है अच्छे लगते हैं। यहाँ से भी मैं आपको बता देता हूँ, देख सकते हैं आप अंदर से जो है किस तरीके की दिखती है। डोर का ओपनिंग काफ़ी वाइड है, सीट्स वगैरह जो है अच्छे कॉन्टोर्ड है, मैंने कोई सीट कवर लगाया नहीं, ऐसे ही रखा हूँ इसको। फैब्रिक सीट है, गर्मी वगैरह इसमें नहीं होती। एक सेंटर आर्म रेस्ट दिया हुआ है यहाँ पे, विच इज़ क्वाइट डीप, अच्छा खासा है। यहाँ पे कप होल्डर्स है, ये इसका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, इसके बारे में भी आगे बताऊंगा। यहाँ पे जो है एक वायरलेस चार्जिंग पैड दिया हुआ है और wireless Apple CarPlay, Android Auto है। ग्लव बॉक्स भी दिखा देता हूँ, ये भी काफ़ी डीप है। और यहाँ पे एम्बियंट लाइट है, अभी ये वाइट कलर की है और ये वाइट ही रहेगी, तो कार के कलर के और वेरिएंट के हिसाब से इन्होंने लाइटिंग दी हुई है। बैक साइड से देख लीजिए, ये डोर है, डोर में जो है वन लीटर की बॉटल चारों डोर में आ जाती है। पीछे आपको यहाँ पे एसी वेंट्स देखने मिल जाते हैं और यहाँ पे लेग रूम भी काफ़ी ज़्यादा दिया हुआ है, बस विड्थ जो है थोड़ी कम है, तो तीन लोग थोड़ा अनकंफर्टेबल बैठते हैं यहाँ पे, ख़ास तौर पे ये वाले पार्ट की वजह से। अगर ये फ्लैट होता और आसानी से बैठ जाते। वैसे तीन हेडरेस्ट दिए हुए हैं यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने वो जो फिल्म वगैरह लगाई हुई है, तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे हमारी टाइगुन में। इस साइड से भी देख लीजिए, ये स्टीयरिंग व्हील है, लेदर रैप्ड है, हाईलाइन में भी आता है, क्रूज़ कंट्रोल भी आता है इसके अंदर, तो क्रूज़ कंट्रोल के सारे कंट्रोल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। और इस साइड में जो है आपके ऑडियो कंट्रोल वगैरह, और ये जो सेंटर एम आई डी है इसको भी आप इसके ज़रिए से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे प्लास्टिक मैंने निकाला नहीं था, आपके सामने निकाल देता हूँ, थोड़ा अनबॉक्सिंग वाली फीलिंग। और ये टिपिकल फोक्सवैगन स्कोडा फैशन में, यूरोपियन फैशन में यहाँ पे आपको हेडलाइट्स मिल जाते हैं, पैडल शिफ्टर्स भी है, तो यहाँ पे पीछे पैडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं गियर शिफ्टिंग करने के लिए। तो काफ़ी अच्छा और ख़ूबसूरत कैबिन यहाँ पे है, मटेरियल क्वालिटी अच्छी है, हार्ड प्लास्टिक है ऊपर, लेकिन ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है। ड्राइवर साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे जो है लॉक अनलॉक वाला बटन है सेंट्रल लॉकिंग के लिए, चारों पावर विंडोज़, ड्राइवर के साइड का वन टच अप डाउन, ये मिरर्स और ये विंडो को लॉक करने का बटन। के अंदर भी ड्राइवर सीट हाइट एडजस्ट आपको देखने मिल जाता है, तो ये सब मैनुअल इसमें दिया हुआ है। और चाबी जो होती है आपकी वो यहाँ पे लग जाती है, और चाबी मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो इस टाइप की चाबी आपको देखने मिलती है, हाई लाइन लो या टॉप लाइन लो, सभी में यही है, बस टॉप लाइन में आपको पुश बटन स्टार्ट देखने मिलता है। अब यहाँ पे ये कंसोल पूरा देख लीजिए दोस्तों कैसा दिखता है। तो ये जो टच स्क्रीन है बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, बहुत ज़्यादा अमेजिंग इसका टच रिस्पॉन्स है, बहुत अच्छा है। काफ़ी सारे फीचर्स है, बताऊँगा आपको आगे फ्यूचर की किसी वीडियो में। यहाँ पे पूरा एसी कंट्रोल जो है ये टच वाला दिया हुआ है, तो यहाँ पे इससे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मुझे इतना पसंद नहीं टच वाला, लेकिन फिर भी ठीक है। गियर का जो फंक्शनिंग है बता देता हूँ, पार्क है, फिर रिवर्स है, फिर न्यूट्रल है, फिर ड्राइव है। और ड्राइव में आपको स्पोर्ट्स मोड मिल जाता है, मैनुअल मोड मिल जाता है। मैनुअल मोड आप ये पैडल शिफ्टर से भी एक्टिवेट कर सकते हो। और ये एम आई डी भी जो है सेंटर वाला, इसमें भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने मिलती है। यहाँ पे आपको जो है टैकोमीटर, यहाँ पे स्पीडोमीटर मिल जाता है, फ्यूल गेज और यहाँ पे टेम्परेचर गेज भी है, जो कि मेरे वेंटो में नहीं हुआ करता था। डोर की लॉकिंग अनलॉकिंग जो है, चारों डोर्स आप लॉक होने के बावजूद अंदर से खोल सकते हो। अगर आप चाइल्ड लॉक लगाते हो that is a different thing. और यहाँ पे इसको जैसे एक बार में आप खोल सकते हो ड्राइवर साइड के डोर को, बाकी डोर्स को लॉक करने पे आप जो है डायरेक्टली एक बार में नहीं खोल सकते। तो यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ। यहाँ पे एक बार मैंने पुल किया, सेकेंड टाइम पुल किया, तभी ये जो है खुलेगा। और थर्ड आपको सुना देता हूँ डोर का। तो गाइस मैंने सोचा था कि आपको वॉक अराउंड तो नहीं कराऊंगा, लेकिन करा दिया। सोचा चलो यार वीडियो के अंदर कुछ और तो नहीं, ये सारी चीज़ तो बता देता हूँ। ये गाड़ी अपनी जो अपने को ऑन रोड पड़ी है, ये पड़ी है तकरीबन सत्रह लाख रुपए की। ऑन रोड समझ लीजिए सारे एक्सेसरीज वगैरह मिला के इन्होंने एक पंद्रह हज़ार रुपये की जो एक्सेसरीज है इसमें इंक्लूड किए थे, फुट मैट और ये वो सारी चीज़ें, जिसमें से अभी तक मुझे जो है बूट मैट मिलना बाकी है, तो वो उनसे एक वसूल मुझे करना है। बाकी गाड़ी से मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ, लेकिन इसके अंदर भी प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, जो कि मैं आपको बताऊँगा कहाँ पे कॉस्ट कटिंग है कहाँ पे नहीं है। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है then you can go ahead and subscribe. और कैसा रहा परफॉर्मेंस, अभी तो पंद्रह सौ किलोमीटर चला है, लेकिन I am planning some trips. Actually गाड़ी छोटी होने की वजह से जो है इतना पॉसिबल नहीं है, और अपने फॉर्चूनर है दूसरी, तो उसको ही हम ज़्यादा आउट स्टेशन वगैरह लेके जाना चाहते हैं। लेकिन इसने जो है मुझे काफ़ी अभी तक खुश रखा है, ऐसे रास्तों पे मैं ज़्यादा करके चलाता हूँ। और देख सकते हैं आप जो है ग्राउंड क्लियरेंस इसका काफ़ी जो है अच्छा लग रहा है मुझे, और हाईवे की तो स्टेबिलिटी अच्छी होती है फोक्सवैगन की। तो ये थी अपनी वीडियो दोस्तों। और एक और बात बताता हूँ, यूट्यूब मनी से मैंने ये गाड़ी नहीं लिया हूँ बिल्कुल भी। यूट्यूब मनी जो है अपना यूट्यूब के खर्चों में ही चला जाता है, फ़ोन लेने में, ये लेने में। ये गाड़ी की जो कीमत है उतने के अपने को जो है डिवाइसेस ही हर साल खरीदने पड़ते हैं। तो यूट्यूब मनी से बिल्कुल भी नहीं लिया हूँ, तो ये बिल्कुल मत समझना कि यूट्यूब से पैसे कमा के नबील भाई ने जो है फोक्सवैगन की टाइगुन ले लिया है। तो आपको कैसा लगा दोस्तों हमारा वीडियो, मुझे कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइए। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि इस पर मैं और वीडियोज़ जो है डाल सकूँ, थोड़ा मुझे भी मोटिवेशन मिले। Thank you so much for watching this video. Good bye.